इसको मैं पूरा इसका बैग्राउंड चेंज कर देता हूँ मैंने ये बैग्राउंड डाला और एक इसके नीचे से रोड डाल देता हूँ रोड मैं इसी में से ले लूँगा अब इनको सेट करता हूँ मैं इसके नीचे से मैंने इसको सेट कर दिया है अब मैं इसकी शेडव मनाता हूँ शेडव मनाने कलिए मैं इसका इसकी कॉपी लेता हूँ और इस नीचे वाले लेयर को मैं थोड़ा सा डिस्टॉर्ट करता हूँ इसमें मैं कलर ओवर ले ब्लैक कर देता हूँ और थोड़ा सा बलर नेस बड़ा देता हूँ थोड़ा सा सेट करता हूँ उसे तो गाइस मैंने इसकी शेडव भी बना ली है और अब इसमें मैं थोड़ा सा लाइटिंग इफेक्ट इसके थोड़े से इसके एजिस में थोड़ा से जो पीजे से लाइट आ रही है उसको बनाता हूं और एक मैं ब्रॉश लेता हूं और थोड़ा सा कलर मैच करते हैं कलर बैलेंस है तो यह कलर बैलेंस में रहो गया और एक और मैं इसके अंदर लिंक करूंगा मैं क्लिप करूंगा और इसको थोड़ा सा कलर दे दूंगा ब्लेंडिंग मोड और थोड़े से इसके यहां के आसपास के सेंपल लेके मैं थोड़ा सा इसमें करूंगा ताकि थोड़ा लिया लगे ताकि ब्लेंड हो जाए अच्छे से तो इतना ठीक है तो इतना ठीक है इतना ठीक है और थोड़ा सा और हम कर सकते हैं इस साइड क्योंकि यह लाइड जाले तो इसी ब्राइटनेस तो जो की है और शायद मैं यहां इसके स्काई में थोड़ा सा थंडर भी डाल सकता हूं देखते हैं तो ठीक है इतना सही है और एक मैं स्क्रीन कर रहा हूं ब्लैंडिंग मोड स्क्रीन ले रहा हूं और इसके जो यह ब्राइटनेस है तो जिसे ब्राइटनेस थोड़ी से ज्यादा देजाए इसके लाइट स्क्रीन कुछ इतना ठीक है इतना ठीक है और इसके पीछे से इस सब्जेक्ट के पीछे गीज्य से मैं एक थोड़ा सा धुख इफैक्ट यह फिर पीछे से थोड़ा सा एफैक्ट टाइप वह करता हूं मैं स्पोक्स्मूद प्रश से करूंगा जो मैं स्क्रीं आप डार स्थेर प्रवंधें स्पार प्रव नहीं मुझे पीछे स्मोक सही नहीं लग रहा है तो मैंने इसको सूचा थी इसके नीचे ही बना ले कि इसके नीचे से स्मोक आ रही हो और ये थोड़ा सा धूए से उपर उठ रहा हूँ तो कुछ वैसा कुछ फैक्ट करने की सूच रहा हूँ है इसी कलर का नीचे यहां पर और यहां पर मुझे स्मोक प्रस्पेक्ट मालना होगा वह भी नया लेयर लेकर और वह मैं ब्लेंडिंग मोड कलर डाज रख माता कि इसकी चुछ लाइट से वह थोड़ी थोड़ी यहां पर विजिवलों इस साइट और इसकी मैं थोड़ी से ओपिसीटी कम कर लूँगा और थोड़ी से ब्लर अब ठीक है और मैं एक और लेयर लूँगा और फिर से यही मारूँगा क्यूंकि अब ठीक है और जो मैंने पिछले किया था वो ब्लर वो ब्लर हो गया था इसलिए उसकी थोड़ी से स्मॉक वाले पार्टिकल्स नहीं दिख पाए तो इससे थोड़ी बहुत दिख जाएंगे और यह स्मॉक वाले मैं एफेक्टिस ले रहा हूं ता कि यह विजिबल वाच्छे से क्योंकि जो मैंने पिछले लेयर था उसमें तो ब्लर कर दिया था और इस स्मॉक में थोड़े से पार्टिकल्स दिख जाएंगे इसके कुछ जाद ही होगी और यह भी सरी लग रहा है ऐसे नहीं है कुछ जाद है कर दो कुछ जाद हम दो कुछ जाद है कुछ जाद है कुछ तो काइस मैंने इस पर थोड़ा बहुत बहुत कर दिया है थोड़ा बहुत करना रहना करना रहना तो को अ को में फर से कौर को में फर से कौर नहीं ब्लर नहीं करूँगा इसके सिर्फ साइड की एजिस में मिटाऊंगा किसी जैसे वो अगर ब्लर किया तो फिर उसकी डिटेल्स थोड़ी सी कम हो जाएगी सिर्फ एजिस मिटाऊगा फिर इसकी कॉपी लेके इसको भी प्रेस अब कर दो थोड़ा समय इसमें स्मूग डाल देता हुआ इस मेरे पास मूग प्रस है वा आप डिलीट बोलना हो आप डाउन्लूड भी कर सकते है तो मैं थोड़ा सा स्मूग प्रस डाल देता हुआ ताकि इसके नीचे लगेगी दुआ आ रहा है मुक मैं शशका टस्व जल LINK मुक मैं झाल देता हुआ स्मूग कर सा समूग मुक मुक मैं थें चार्म मुक मैं कर सा ठcularाल मुक मुक झाल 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 झाल